नमस्कार, मैं भावना सिंह और आप देख रहे हैं HBN News. आज हम बात करेंगे उस पुरस्कार सम्मान के बारे में जिससे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आज यानी 22 दिसंबर 2020 को अमेरिका में अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने सम्मानित किया है। हम अपनी इस खास प्रोग्राम में बात करेंगे कि the Legion of Merit degree chief commander पुरस्कार से आखिर क्यों सम्मानित किया जाता है और इस पुरस्कार का क्या महत्व है। देखिए हमारी इस खास रिपोर्ट में।
अमेरिका के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपने देश के सर्वोच्च अलंकरण the Legion of Merit degree chief commander से सम्मानित किया है। विदेश मंत्रालय की विज्ञप्ति के अनुसार प्रधानमंत्री को यह पुरस्कार भारत और अमेरिका रणनीतिक भागीदारी को आगे ले जाने और विश्व में शांति और समृद्धि को बढ़ावा देने में उनके योगदान के लिए दिया गया है। यह पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दृढ़ नेतृत्व और उनके भारत को विश्व शक्ति बनाने की दृष्टि को देखते हुए दिया गया है। आपको बता दें, अमेरिका में भारत के राजदूत तरनजीत सिंह संधू ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से इस सम्मान को ग्रहण किया है। अमेरिका में आयोजित समारोह में the Legion of Merit degree chief commander से ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को भी सम्मानित किया गया है।
The Legion of Merit degree chief commander America के राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित किया जाने वाला एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है, जो आमतौर पर अन्य देशों के राष्ट्र अध्यक्षों या शासनाध्यक्षों को दिया जाता है। फिलहाल मेरे साथ बस इतना ही और ऐसी ही बड़ी जानकारी के लिए देखते रहिए HBN News.